हेलो एंड वेलकम बैक. तो आज के वीडियो में हम आपको एक अलग ही जानकारी देंगे कि ग्रीन टी पीने के फायदे जानकर हैरान रह जाएँगे आप। ग्रीन टी से मिलने वाले फायदे और नुकसान के बारे में बताएँगे। जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। ग्रीन टी एक बहुत ही हेल्दी चीज़ है, जो कि अक्सर लोग यूज़ करते हैं, या तो अपना वेट लॉस करने के लिए, या फिर अपना कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए। वेट लॉस और कोलेस्ट्रॉल कम करने के अलावा भी ग्रीन टी आपको बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं। तो आज इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं, जहां मैं आपको बताऊंगी कि ग्रीन टी से मिलने वाले छह मोस्ट इम्पोर्टेंट हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। और इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आप ग्रीन टी लेते हैं तो उसको लेते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आप इसके पोटेंशियल साइड इफेक्ट से बच सके। इस वीडियो को शुरू करते हैं। यह आपके हार्ट को अलर्ट रखने में मदद करती है और यह आपके ब्रेन को और आपकी नस को स्टिम्युलेट करता है ज़्यादा अच्छी तरह काम करने के लिए। तो अगर आप थका हुआ महसूस कर रहे हैं या कभी आप बहुत ज़्यादा काम करने के बाद स्वस्थ महसूस नहीं कर रहे हैं, तो उस समय अगर आप ग्रीन टी लेते हैं तो आप तुरंत एक रिफ्रेश फीलिंग पाएंगे और अपने आप को ज़्यादा चुस्त और ज़्यादा एक्टिव पाएंगे। ग्रीन टी हमारी बॉडी के अंदर जो एक्सेस फैट होता है उसको खत्म करने में मदद करती है। इसके साथ हमारी बॉडी के मेटाबॉलिक रेट को बढ़ा देती है, यानी कैलोरीज बर्न करने का जो प्रक्रिया होता है उसको बढ़ा देती है। जैसे हमारी बॉडी ज़्यादा कैलोरीज को खर्च करना शुरू कर देती है और इसकी वजह से हमारी बॉडी में जो एक्सेस फैट डिपोजिशन होता है वो कम होना शुरू हो जाता है। बॉडी के अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो कि हमारी बॉडी के अंदर घूम रहे फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करने का काम करते हैं और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करते हैं। एसिडिटी में स्ट्रेस की वजह से क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन पैदा होता है और कैंसर जैसी बड़ी बड़ी बीमारियां पैदा हो सकती है। तो ग्रीन टी का रेगुलर इस्तेमाल करने से हम इस ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से भी बच सकते हैं और उस ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से होने वाली इस तरह की बड़ी बड़ी बीमारियां जैसे कि कैंसर और डायबिटीज या हार्ट प्रॉब्लम से भी अपने आप को बचाकर रख सकते हैं। ग्रीन टी का रेगुलर इस्तेमाल करने से आप अपने आप को डायबिटीज जैसी बीमारी से भी सेफ रख सकते हैं। ग्रीन टी जो होती है यह आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ा देती है, क्योंकि एक बहुत बड़ा में रीजन होता है आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन का रेजिस्टेंस। ग्रीन टी इस्तेमाल करने से आपकी बॉडी के अंदर जो इंसुलिन की सेंसिटिविटी है वह बढ़ती है, तो इसकी वजह से आप कहीं ना कहीं डायबिटीज के डेवलप होने के रिस्क से अपने आप को बचा सकते हैं। अगर आप रेगुलर ग्रीन टी का इस्तेमाल करते हैं, अगर आप एक दिन में तीन से चार कप तक ग्रीन टी पीते हैं तो इसकी मदद से आप अपने बॉडी के अंदर से जो एक्सेस कोलेस्ट्रॉल है, उसको कम करने में मदद कर सकते हैं। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है। अगर आप green tea को रेगुलर यूज़ करेंगे तो उससे आपका जो टोटल कोलेस्ट्रॉल है, वह भी कम होना शुरू होगा। जो आपका एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, वह भी कम होता है और आपकी ट्राइग्लिसराइड्स भी कम होनी शुरू हो जाती है। साथ आप ये बात सुनकर हैरान रह जाएंगे कि green tea का इस्तेमाल करने से ये सब चीज़ तो कम होती हैं, लेकिन आपका जो एचडीएल है, यानी जो गुड कोलेस्ट्रॉल होता है, वह बढ़ता है, यानी आपको दोनों तरीके से फ़ायदा हो जाती है। आपका बैड कोलेस्ट्रॉल को और ट्राइग्लिसराइड को कम करती है और आपकी गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है। इसके साथ साथ क्योंकि green tea के अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, तो आपको बाकी भी अलग अलग तरह की कार्डियोवेस्कुलर प्रॉब्लम से, दिल की बीमारियों से ये सेफ रखने में मदद करती है। तो अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है या अगर आपको वेस्कुलर डिजीज होने का कोई खतरा है, तो आपको कार्डियोवेस्कुलर डिजीज होने का कोलेस्ट्रॉल की वजह से कोई और प्रोग्रेस होने का कोई ऐसा थ्रोम्बोसिस या दिल में ब्लॉकेज होने का खतरा काफ़ी हद तक कम हो जाता है। green tea का इस्तेमाल मोस्टली लोग जो करते हैं वह वेट लॉस के लिए करते हैं और उसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह भी है, और वह वजह यह है कि वेट लॉस के लिए green tea बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होम रेमेडी होती है। इनफैक्ट स्टडीज़ में यह बात पाई गई कि green tea का रेगुलर इस्तेमाल करने से आपकी बॉडी ज़्यादा फैट को बर्न करती है। स्पेशली जो हमारा टमी फैट होता है, जो बेली फैट होता है, उसको बर्न करने में green tea काफ़ी हेल्पफुल होती है, क्योंकि यह आपके जो विजुअल फैट होती है, जो फैट हमारे यानी पेट के अंदर पाए जाने वाले ऑर्गन्स के चारों तरफ लिपटा हुआ होता है, उसको कम करने में मदद करती है। और इसके साथ साथ हमारे पेट के अंदर से जो साइड का अब्जॉर्प्शन है, उसको भी green tea कम कर देती है। हमारा मेटाबॉलिक रेट भी बढ़ती है, तो उसकी वजह से हमारी बॉडी ज़्यादा कैलोरीज को बर्न करती है और ओवरऑल हमारा वेट लॉस होना शुरू हो जाता है। तो ब्लॉक के लिए बहुत ही बढ़िया अमेजिंग हर्बल रेमेडी है। green tea पूरी तरह से सेफ है। अगर आप इसको प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो आपका वेट लॉस करने में यह आपको बहुत ज़्यादा मदद करता है। बात हो गई कि आपको green tea से क्या क्या हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं। अब बताना चाहूँगी कि आजकल मार्केट में कैफीनेटेड green tea बहुत ज़्यादा चल रही है। बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट ऐसे हैं जो कि अपने आप को प्रमोट कर रहे हैं कि भाई हम दी कैबिनेट टी हैं, हमारे अंदर कैफीन जो है वह नहीं पाई जाती है, यह कम पाई जाती है और यह आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप चाहते हैं कि आपको green tea का मैक्सिमम बेनिफिट मिले, ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट आप उसे लेने और कोई नुकसान आपको ना हो, तो आप इस तरह की जो green tea होती है उससे बचिए पूरी तरह से, क्योंकि जो green tea कैबिनेट करने का प्रोसेस होता है वो एक केमिकल प्रोसेस होता है। green tea को कुछ केमिकल से बनाया जाता है जिससे वो उसके अंदर पाई जाने वाली कैफीन को ले जाता है।
साथ में केमिकल और इस कैफीन के साथ वह बहुत सारे ऐसे एंटीऑक्सीडेंट और बहुत सारे ऐसे बेनिफिशियल चीज़ भी होती हैं, जिनको अपने साथ वह केमिकल ले जाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको अच्छे से बेनिफिट मिले green tea का तो एफिनिटी green tea से अपने आप को बचाइए। और नॉर्मल जो green tea होती है, नेचुरल green tea होती है, उसको आप यूज़ करिए। अब बात आती है कि आपको green tea कितनी लेनी चाहिए। एक दिन में तीन से पाँच कप तक आप green tea ले सकते हैं। green tea को इससे ज़्यादा अगर आप लेते हैं, अगर आप तीन से पाँच कप तक ले रहे हैं एक दिन में green tea तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है आपके लिए। मैक्सिमम बेनिफिट उससे आपको मिलेगा। और जो टाइम है green tea को लेने का, मैक्सिमम बेनिफिट लेने के लिए, स्पेशली अगर आप अपना वेट लॉस करना चाहते हैं, जो खाना खाने से दो घंटे पहले या तो आप ले लीजिए, या खाना खाने के दो घंटे बाद ले लीजिए, या फिर आप रात का खाना आप खाते हैं तो कम से कम दो घंटे पहले आपको लेनी है green tea. अगर आप फॉरेन खाना खाने के बाद या उससे पहले green tea लेते हैं तो उससे आपका जो खाने में न्यूट्रिशन होता है वह भी प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आई और आपको अच्छी लगी तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए ताकि फ़ायदा हासिल कर सके और green tea के बारे में प्रॉपर नॉलेज गेन कर सके। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.